Hey everyone, welcome to my channel that GlamUp Queen. So guys, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी D I Y skin whitening brightening remedy जिसकी हेल्प से आप अपनी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बना सकते हैं, ग्लोइंग बना सकते हैं और स्पॉटलेस बना सकते हैं। अगर आपके स्किन में बहुत ज़्यादा दाग धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है तो इस डी I Y remedy को आप ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है आपकी स्किन के लिए। आपकी स्किन को वाइट एंड ब्राइट बनाएगी, ग्लोइंग बनाएगी और स्पॉटलेस बनाएगी। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो कि हमें इस डी I Y remedy को किस तरीके से बनाना है। इसको बनाने का तरीका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लेना है एक क्लीन बोल जिसमें आपको ऐड करना है वन टीस्पून व्हीट फ्लावर यानी गेहूं का आटा। आप एक से डेढ़ चम्मच इसमें गेहूं का आटा ऐड कर लीजिए। ये सबके घर में अवेलेबल होता ही है रोटी बनाने के लिए और ये स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। स्किन की सारी प्रॉब्लम्स का वन सॉल्यूशन गेहूं का आटा ही होता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें अपने फेस पैक में। उसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ बेसन यानी ग्राम फ्लावर। एक से डेढ़ चम्मच आप इसमें बेसन ऐड कर लीजिए। बेसन दाग धब्बे, झाइयाँ, टैनिंग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, तो आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच बेसन ऐड कर लीजिए। बेसन हर फेस पैक में यूज़ किया जाता है, चाहे वो उपटन हो चाहे वो कोई भी फेस पैक हो, तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें अपने फेस पैक में। बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव होता है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है मेथी दाना। उसको मिक्सी में पीसकर आप इजीली इसका पाउडर घर पर बना सकते हैं या फिर मार्केट से भी पाउडर इसका ला सकते हैं। मेथी दाना पाउडर आपको इसमें आधा चम्मच ऐड करना है। जितना ये बालों के लिए अच्छा होता है उतना ही ये स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। दाग धब्बे, झाइयों को चुटकियों में दूर कर देगा। इन तीनों चीज़ों आपको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि अच्छे से तीनों चीज़ें मिक्स हो जाएँ। उसके बाद आपको एक स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार करने के लिए आपको इसमें ऐड करना है रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध। कच्चा दूध आप इसमें इतना ऐड कर लीजिए ताकि एक स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाए। मैं यहाँ पर चार से पाँच चम्मच ऐड कर रही हूँ। बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और आपको ध्यान रखना है कि इस पैक में कोई लम्ब्स नहीं रहने चाहिए। बहुत ही स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाना चाहिए जो आपके फेस पर अच्छे से अप्लाई हो सके। तो बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे जैसे आप इसे मिक्स करेंगे सारी चीज़ें एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाएंगी और एक स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाएगा। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हमारा डी I Y pack एकदम रेडी हो चुका है। और आपको ध्यान रखना है कि इस पैक में कोई लम्ब्स नहीं रहने चाहिए, बहुत ही स्मूथ क्रीमी सा पेस्ट तैयार हो जाना चाहिए। तो अब हमारा डी I Y pack एकदम रेडी हो चुका है। अब बात करते हैं कि इस पैक को यूज़ किस तरीके से करना है। यूज़ करने का तरीका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। यूज़ करने से पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए। उसके बाद आपको स्मूथली मसाज करते हुए इसे अपने फेस पर अप्लाई करना है। बहुत ही स्मूथली मसाज करनी है, ज़ोर ज़ोर से अपने फेस को बिल्कुल नहीं रगड़ना है। मसाज करते हुए इसे अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है। और मसाज करने से क्या होगा कि आपकी डेड स्किन रिमूव होगी, साथ ही साथ स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, जिससे आपकी स्किन पर नेचुरल glow आएगा, स्किन वाइट एंड ब्राइटन होगी, ग्लोइंग होगी और स्पॉटलेस होगी।
तो कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छे से आपको अपने फेस की मसाज करनी है। दो से तीन मिनट बाद जब ये पैक अच्छे से सूख जाए, कम से कम बीस से पच्चीस मिनट बाद, तब आपको नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लेना है। इसके पहले यूज़ से आपको रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाएंगे। आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ फील होगी, बहुत ही ज़्यादा क्लियर नज़र आएगी। जब आप इसे यूज़ करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिलेंगे। मैं आपको गारंटी देती हूँ, बहुत ही ज़्यादा नेचुरल पैक है, इफेक्टिव रेमेडी है, आपकी स्किन को कोई हार्म नहीं होगा। पार्लर जाकर महंगे महंगे फेशियल, महंगी महंगी क्रीम पाउडर यूज़ करने की बजाय अगर आप घर के बने नेचुरल यूज़ करोगे तो स्किन को कोई हार्म नहीं होगा। पार्लर की चीज़ें या फिर मार्केट की चीज़ यूज़ करने से आपकी स्किन को हार्म भी हो सकता है, जिससे आपकी स्किन पर रैशेज़ हो सकते हैं। तो आप घर की बनी नेचुरल ही यूज़ करें। तो आप देख सकते हैं कि मेरा फेस कितना क्लियर नज़र आ रहा है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ भी फील कर रही है स्किन। तो आप इस डी I Y remedy को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है, स्किन को कोई हार्म नहीं होगा, बल्कि आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम चुटकियों में दूर हो जाएगी। अगर आपको इसके बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो वीक में कम से कम दो से तीन बार ज़रूर ट्राई करें, आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी और आपको वाइटन, ब्राइटन, शाइनी और ग्लोइंग स्किन मिलेगी। तो गाइज़ आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपको अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।